नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में वीवो वीट्वेंटीवन फाइव जी वर्सिस एकू नाइन फाइव जी का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में द इंच जबकि एकू नाइन फाइव जी में 6.26 इंच की लेंथ मिलती है जोकि वीट्वेंटीवन फाइव जी से कम है विथ की बात करें तो वीट्वेंटीवन फाइव जी में 2.91 इंच जबकि एकू नाइन फाइव जी में 2.96 इंच की विथ मिलती है बात करें थिकनेस की त तो, V21 5G में 0.29 इंच जबकि IKU 9 5G में 0.34 इंच की थिकनीस मिलती है जो कि V21 5G से ज्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो, V21 5G में 176 ग्राम्स जबकि IKU 9 5G में 200 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। जो कि V21 5G से ज्यादा है। तो, चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, दोनों फोन में सेम ही, AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो, V21 5G में 6.44 इंचर्स जबकि एकू 9 5G में 6.56 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन, V21 5G में 1080 by 24004 और एकू 9 5G में 1080 by 2376 मिलता है Screen to Body Ratio, V21 5G में 84.9 प्रतिशत जबकि एकू 9 5G में 86.95 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, V21 5G में 409 प्रति इंच जबकि एकू 9 5G में 398 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो, V21 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो, V21 5G में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है और एकू 9 5G की बात करें तो उसमें 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो, V21 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते है और EQ9 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते है अई अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफर्मेशन देखते है हाद्वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टन पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते है GPU की बात करें तो, V21 5G में Mali G57MC3 जबकी EQ9 5G में Adreno 660 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, V21 5G में MediaTek Dimensity 800UMT 6853V और EQ9 5G में Qualcomm Snapdragon 888 Plus मिलता है बात करें RAM की तो, V21 5G में 2 Variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 8GB की RAM मिलती है जबकी EQ9 5G में एक ही Variant देखने को मिलता है जिसमें 12GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो V21 5G में 2 Variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB की Storage मिलती है जबकी EQ9 5G में एक ही Variant देखने को मिलता है जिसमें 256GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो V21 5G में अप टू 1TB जबकी EQ9 5G में नहीं है ओपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो V21 5G में Android V11 जबकी EQ9 5G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी V21 5G में 4000mAh जबकी EQ9 5G में 4350mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करें तो V21 5G में 3 Colors जबकी EQ9 5G में 2 Colors ओप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो V21 5G में 2 Variant देखने को मिलते है जिसमें की 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 29,990 रूपीस 8GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 32,990 रूपीस में मिलता है और बात करें EQ9 5G की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जो की 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 46,990 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo V21 5G में 4 फायदे और टीम नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें EQ9 5G की तो उसमें साथ फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है Result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में V21 5G आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में EQ9 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Vivo X60 Pro है दूसरा Google Pixel 6 Pro 5G है तीसरा Xiaomi Mi 11 Lite है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M32 5G है और ये सारे फोन की Details आपको Description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना